प्रेस्टी सब्सक्राइब बटन, प्रेस्टी बैल आइकन, यू विल रिसीव अल दी नोटिफिकेशन्स आज हम बनाएंगे चीजी मैगी डोसा, चीजी मैगी डोसा बहुत ही यम्मी होता है, इसा बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे सॉस, सॉस के लिए हमें चाहिए आदा कब दूद, एक चुथाई चमच कालमिश पाउडर, नमक, स्वादनुसार, दो चमच बटर, दो चम बटर मेल्ड होने के बाद इसके अंदर मैदा डालेंगे, दो चमच मैदा, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और इसे हल्का ब्राउन होने तक पकाना हैес, अब इसके अंदर हम दूद अड करेंगे, तीडी दीर करके दूद डालियो और इसे लगाते चलाते रहेें, इस अब हमने इसमें डालेंगे एक चोथा चमच काले मिच पाउडर और सॉल्ट, सॉल्ट थोड़ा कमी डालें क्योंकि बटर में और चीज में थोड़ा नमक होता है और इस अच्छे से मिक्स कर लीजिए अब हम डालेंगे इसमें हमारी प्रॉसेश चीज यह मैंने ग्रेट कर ली है कदुकस कर लिया है इससे डालके अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे मेल्ट होने तक पकाईए हमारा चीज मेल्ट हो चुका है अब हम इसके अंदर थोड़ा से दूद्ध और एड़ करेंगे और इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे करिब दो मिनट पकाना है अब हमारा सॉस बनके राड़ी है दो मिनट बाद में अब हम बनाएंगी फिलिंग लिए हमें चाहिए दो चमश बटर हाफ कफ मॉजरेला चीज दो बड़ी चमश सैजवन चटनी एक चमश कैचप ओइल पैन पे लगाने के लिए मैगी दो एक पैकेट एक प्याज एक टमाटर और एक शिम्ला मिश कटी हुई और डोसा बैटर एक कडाय में हम दो कब पाने डालेंगे और पानी में बॉइल आने देंगे पानी में बॉइल आ चुका है अब इसके अंदर हम मैगी एड़ करेंगे और हमारा मैगी मसाला एड़ करेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे इसे चेक करते रहे और ध्यान रहेगी इसके अंदर पानी नहीं रहना चाहिए कि हमें पूरा पानी जलाना है अगर इसमें पानी रहता है तो जब हम फिलिंग करेंगे तो हमारी जो फिलिंग है वो फोड़ी गीली रहेगी इससे हमें डोसा रोल करने में प्रॉब्लम होगी तो मेक शॉर कि इसमें पानी बिल्कुल बिना रहे है पाने हमारे मैगी को अब इसारा पानी जल चुका है और हमारे मैगी बनके रेडी है जोसी अब मैगी हां आख से नवा बाटर बाट शुक्त है हम चाई थोड़ा थिक है इसमें हम पानी अड़ कर लेंगे और इसके वह एक लेक्द पॉरिंग कर लेक्ड़ तर दा को है यह मैंने बैटर जोए घर पर बिनाया है आप चाहते हैं तो रेडिमेंट भी ले सकते हैं एक पैन पर हम ऑईल ग्रीज करेंगे अच्छे से चारतरफ ऑईल लगा लेंगे और एक कर्ची की हैप से पैन पर बैटर डालेंगे और इसे एक ही डारेक्शन में मूव करते रहेंगे और धियार रहे कि आप कर्ची को लिफ्ट ना करें इसे मूव फैलाते वक्त तो इसके ओपर एक चमच बटर डालेंगे और इसे अच्छे से चारतर फैला लेंगे इसके ओपर सॉस जालके अच्छे से फैला लेंगे चारो तरफ इसके ओपर कटे हुए टमाटर कटिवी शिम्ला मिर्च और कटवा प्याज एड़ करेंगे और इसके ओपर सैजवन चटनी डालेंगे दो चमच अगर आप स्पाइसी और ज़्यादा खाना चाहते हैं आप इसपे ज़्यादा डाल सकते हैं एक चमच कैचप एड़ करेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और मैने मैशर से मैश किया आप चाहें तो इसे चमच से भी अच्छे से मैश कर सकते हैं फिर इसके उपर हम मैगी एड़ करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे. इसके उपर चीज डालेंगे, मौजराला चीज. इसके किनारों को चेक करेंगे, अब भी ये रेड़ी नहीं हुआ है. हमारा रोसा रेड़ी हो चुका है, अब इसे किसी भी कटर या फिन नाइफ की हल्प से स्ट्रिप्स में काटेंगे. इसे अच्छे से रोल कर लेंगे, क्येरफुली करिएगा क्योंकि स्टफिंग गरम है. हमारा चीजी मैगी दोसा बनके रेड़ी है, इसको सर्फ करते विएक इसके ऊपर थोड़ा सा सॉस डालें, प्रॉसीची सॉस जो हमने बनाया था वो डालें, थोड़ा सी कॉरियंडर लीव्स डालें, हरे धनिया के पत्ती डालें, और थोड़ा सा चीज डालें, अपना मॉ अब ट्राइ कीजिए, ट्राइ करके बताईगा के कैसा बना और इसके रिलेटेड अगर कोई भी कवारी हो तो प्लीज मुझे बता दीजेगा कमेंट सेक्शन में, मैं उसको सॉल्स करने की पूरी कोशिश करूँगी कर दो ट्राइक, कर दोस्तों थाइक, प्लीज मुझे कर दोस्तों तब एक निएक प्रम कोश्तों गड़ा कर दोस्तों दोस्तों फिर दोड़ा कोचिए